खोजोगे अगर तभी रास्ते मिलेंगे। मंजिल की फितरत ये नहीं होती कि वो आपके पास चलकर आए। याद रखिएगा, तो अगर रास्ते खोजने, अगर लाइफ में सक्सेस पाना है तो आपको खुद चलकर जाना होगा, सक्सेस आपके पास चलकर कभी नहीं आ सकता। ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। और खुद से चलने का मतलब है यानी मेहनत करना है, तब जाकर आप सक्सेस तक पहुंच पाएंगे। क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और हाँ, किसी भी क्लास का PDF जो है आप सभी हमारे टेलीग्राम के ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आप हमारा खुद का एप्लीकेशन जो success key98 है उसको डाउनलोड करने के बाद आप एप्लीकेशन के ऊपर किसी भी एग्जाम का, एसएससी का या बैंक का या रेलवे का, किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट दे सकते हैं आप सभी। और अगर वहां से एक साल का पैकेज बाई करते हैं तो एक साल तक आप किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट दे सकते हैं। ठीक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज बहुत कम रेट में अभी आपको दिया जा रहा है। और आज कवर करने वाले हैं हम सभी 14 मार्च के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य के साथ। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और पहला प्रश्न है, विश्व दुर्लभ रोग दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? आप सभी को बताना है। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, और आंसर क्या होगा? फरवरी के अंतिम तारीख को प्रतिवर्ष जो है हम सभी विश्व दुर्लभ रोग दिवस मनाते हैं। Last date of February, option number जो बी है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। और एक बात, 2020 का जो विषय है, जो थीम है वो क्या है विश्व दुर्लभ रोग दिवस का? तो वो है आपका reframe rare for rare disease day. ये है जो है इस बार का विषय है, ये भी आप सभी याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, अगला प्रश्न हमारे सामने, टूरिज्म मंत्री कौन है? श्री प्रहलाद सिंह पटेल ने दुनिया भर में एक पर्यटन वेबसाइट के रूप में भारत को बढ़ावा देने के लिए कौन सी प्रचार वेबसाइट जो है वो शुरू की है, ये आपको बताना है। एक टूरिज्म वेबसाइट खोला गया है आप सभी का, टूरिज्म मिनिस्टर, ये भी एक क्वेश्चन है कि टूरिज्म मिनिस्टर कौन है? तो श्री प्रहलाद सिंह पटेल। और उनके द्वारा जो टूरिज्म वेबसाइट ओपन किया गया है टूरिस्ट को, टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए, उस वेबसाइट का नाम क्या है? इनक्रेडिबल इंडिया, ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य ने छह सौ छह सौ पचहत्तर कांस्टेबल की ताकत के साथ भारत का पहली आदिवासी महिला बटालियन को खड़ा किया है? क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है ये वाला। 675 कांस्टेबल की ताकत वाली ना भारत की पहली आदिवासी महिलाओं का एक बटालियन जो है वो खड़ा किया गया है, और ये खड़ा किया गया है आपका बिहार राज्य सरकार के द्वारा। ठीक है, याद रखिएगा, यानी जो भी छह सौ पचहत्तर कांस्टेबल है ना, उसमें जो सारे कांस्टेबल महिला है ना वो सभी आदिवासी हैं। ठीक है, और ये जो बनाया गया वो बिहार राज्य सरकार के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। और बिहार के सीएम कौन है? नीतीश कुमार। कैपिटल पटना, राज्यपाल फगू चौहान। ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारतीय, ये क्वेश्चन मैंने पहले करवाया हुआ क्वेश्चन है, दोबारा आपको करवा रहा हूं, एक बार और अच्छे से इस क्वेश्चन को समझ लीजिएगा। भारतीय रेलवे ने जितने भी पुराने डिब्बे हैं ना उनको रेस्टोरेंट में बदल दिया है। आप सभी को पता है रेस्टोरेंट जो है उसमें बदल दिए गए हैं जितने भी इंडिया इंडियन रेलवे के पुराने डिब्बे हैं उनको, और अपना पहला रेस्टोरेंट ऑन व्हील लॉन्च किया है। आपको बताना है उस रेस्टोरेंट का नाम क्या दिया गया है, तो नाम दिया गया है आपका वाव भोजन। और ये खोला गया है पहले कौन से स्टेशन पर, तो पश्चिम बंगाल के आसनसोल रेलवे स्टेशन पर। यह भी आपको याद रखना है। ठीक है, उस डब्बा का, उस जो जिस डब्बे को बनाया गया है रेस्टोरेंट, उस ठीक है, उस रेस्टोरेंट का नाम क्या दिया गया है? वाव भोजन। और एक बात, चाय बुटीक भी बनाया गया है पुराने डब्बा का, और उसका नाम क्या दिया गया है, तो उसका नाम दिया गया है चाय चुन। आप इस क्वेश्चन को ढंग से देख लेना कि क्वेश्चन यहां से बहुत कुछ बन सकते हैं आपके एग्जाम में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत मिशन पूर्वोदय के तहत पूर्वी भारत में एक एकीकृत स्टील हब बनाने के मदद करने के लिए किस देश के साथ जो है वो डील साइन हुआ है? तो ये डील साइन हुआ है आपका जापान के साथ। और ये जो आपका एकीकृत स्टील हब जो ये बनेगा वो बनेगा आपका उड़ीसा में, याद रखिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, मलेशिया के नए प्रधानमंत्री का नाम आप सभी को कमेंट कर कर बताना है। और मलेशिया के नए प्रधानमंत्री का नाम है आपका मोहिद्दीन यासिन, ऑप्शन नंबर आपका डी। और एक बात आप सभी को बता दूं, आज का आपका पहला प्रश्न यहीं से निकल कर आ रहा है। आप सभी को कमेंट कर कर ये बताना है कि मलेशिया का मुद्रा क्या है, करेंसी, और मलेशिया का राजधानी क्या है। ये दो चीज आपको कमेंट कर कर बताना है। यह आप सभी का आज का पहला प्रश्न है। और क्लास अच्छा लगता है तो एक लाइक आप सभी जरूर करिएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, राजीव सूरी की जगह नोकिया के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? नोकिया की बात कर रहा है, राजीव सूरी की जगह पर नया चीफ सीईओ बना दिया गया है किसको? तो उनका नाम है आपका पेका लंडमार्क, ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, माई होम इंडिया द्वारा नई दिल्ली में स्वामी विवेकानंद कर्म योगी पुरस्कार से किए सम्मानित किया गया है, ये आपको बताना है। और इनको पद्मश्री भी मिल चुका है, नाम क्या है? जादव पयोंग। इनको जो है इस बार का स्वामी विवेकानंद कर्म योगी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सुशासन और समग्र विकास सुनिश्चित करने के लिए हाल ही में किसे आदर्श सीएम पुरस्कार से सम्मानित किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज, इंपॉर्टेंट खबर। और आप सभी अभी सोच रहे होंगे भैया जल्दी बताओ कौन सा सीएम जो है जिसे आदर्श सीएम का टैग दिया गया है, तो वो है पंजाब के कैप्टन अमरिंदर सिंह। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी, इनको दिया गया है आदर्श सीएम का टैग। और ये किस पार्टी से है? तो कांग्रेस से। और कहाँ के सीएम है? तो सभी को पता है पंजाब के। पंजाब का कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। पंजाब के राज्यपाल कौन है? श्री बीपी सिंह बंदोरे। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, 19वें विश्व उत्पादकता कांग्रेस किस शहर में आयोजित की जाएगी? आपको ये बताना है। और ये सबमिट होने वाला है आपका बैंगलोर में, ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस शहर ने वर्ष 2019 में भारत में सबसे अधिक डिजिटल लेन देन दर्ज किया है? यानी 2019 में सबसे डिजिटल, सबसे ज्यादा डिजिटल ट्रांजैक्शन जो है वो किस शहर में हुआ है? तो ये हुआ है आपका ऑप्शन नंबर डी, बेंगलुरु में। ये भी आपको याद रखना है, जो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, वैज्ञानिकों ने यानी साइंटिस्ट ने बिग बैंग के बाद ब्रह्मांड में सबसे बड़े विस्फोट की खोज की है, जो निम्न में से किस आकाशगंगा यानी किस गैलेक्सी में है, ये आपको बताना है। और वो है आपका ओफिचस, ऑप्शन नंबर आपका बी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारतीय नौसेना, अच्छा भारतीय नौसेना यानी इंडियन नेवी के चीफ कौन है? करमबीर सिंह ने तीन मिलियन डॉलर का रक्षा सौदे पर जो है वो डील साइन किया है अमेरिका के साथ। मल्टी रोल, मल्टी रोल हेलीकॉप्टर खरीदेगी, ठीक है, अमेरिका से भारतीय नौसेना। उस हेलीकॉप्टर, उस हेलीकॉप्टर का नाम आपको बताना है, तो उसका नाम है आपका M S sixty R, option number आपका सी। अच्छे से नाम देख लीजिएगा आप सभी।
तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 14 मार्च का। इसका पूरा का पूरा PDF आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाकर आप सभी डाउनलोड कर लीजिएगा। और एक बात आप सभी को मैं बोल दूं कि जो भी मेरे भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।